आज के ये वीडियो एक्सल 2021 के उपर है और है कुछ खास क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सीट फॉर्मूले की तो सीट फॉर्मूला यहां पर हम यूज करेंगे एस एच डबल एटी सीट लगा दिया हमने और यहां पर वैल्यू एक परमेटर हमें पास क्या है यहां पर शीट नंबर वन तो आ रहा है लेकिन अगर मैं अगर मैं किसी दूसरे शीट पर यह लगा हों और यहीं چीज मैं इस पर करके आपको दिखाता हूँ sheet formula यहीं पर लगा के देखा तो कहीं पर भी आप लगा लिजे दूसरे वाले sheet पर कहीं पर भी लगाईएगा answer आपका 2D आएगा यह देखें यह 2 आ रहा है इसी तरीके से तीसरे वाले sheet पर जाएगे तो answer आपका 3 आएगा इस चीज का answer क्या आएगा 3 आएगा ठीक है तो यहाँ पर देखें is equal to sheet लगाया हमने और sheet लगने के बाद इसको बंद किया parameter नहीं pass कर रहा हूँ तो यहाँ पर answer कितना आ रहा है 3 आ रहा है उम्मीद कर रहा हूँ कि बात आपके समझ में आ रही होगी ठीक है